नमस्ते बच्चों, आज हम आपको व्याकरण के तहत कारक बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कारक की परिभाषा। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध क्रिया के साथ जाना जाता है, उसे कारक कहते हैं। जैसे, हरि ने आम खाया। इस वाक्य में हरि शब्द खाना क्रिया को करने वाली है, इसलिए वह कर्ता कारक है और खाना क्रिया का फल आम पर पड़ता है, इसलिए आम कर्म कारक है। संज्ञा और सर्वनाम शब्द ही किसी क्रिया का कर्ता होता है, इसलिए संज्ञा या सर्वनाम शब्दों में कारक का चिन्ह लगाकर उसका संबंध अन्य शब्दों के साथ प्रकट किया जाता है। आइए आप देखते हैं कि कारक के कितने भेद होते हैं। तो कारक के आठ भेद माने गए हैं। पहला है कर्ता कारक, जिसका चिन्ह ने होता है। दूसरा है कर्म कारक, जिसका चिन्ह को होता है। तीसरा है करण, जिसका चिन्ह से होता है। चौथा है संप्रदान, इसका चिन्ह के लिए होता है। पांचवा है अपादान, इसका चिन्ह से होता है। छठा है संबंध, इसका चिन्ह का की के होता है। सातवां है अधिकरण, इसका चिन्ह सॉरी अधिकरण, इसका चिन्ह में पर होता है। और आठवां है संबोधन, जिसका चिन्ह हे हो अरे होता है। तो आइए अब जानते हैं कर्ता कारक किसे कहते हैं। वाक्य के जिस शब्द से क्रिया के करने वाले का बोध होता है, उसे कर्ता कारक कहते हैं। जैसे राम ने रावण को मारा, इस वाक्य में मारना क्रिया का करने वाला राम है, इसलिए उसके साथ ने चिन्ह लगा है। किंतु स्मरण रखना चाहिए कि कर्ता कारक की ने विभक्ति वर्तमान और भविष्यत काल की क्रिया के साथ नहीं लगती है, वह केवल सकर्मक क्रिया के भूतकाल में लगती है। ऊपर के वाक्य में मारा क्रिया सकर्मक है, इसलिए उसके भूतकालिक रूप में ने विभक्ति लगी है। उसी तरह से है सीता घर जाती है, इस वाक्य में जाना क्रिया अकर्मक और वर्तमान काल में है, इसलिए इसमें ने विभक्ति नहीं लगी है।
अब जानते हैं कर्ता कारक के ने, ने चिन्ह के प्रयोग संबंधी क्या क्या नियम हैं। पहला नियम है, अकर्मक क्रिया के कर्ता में भूतकाल में भी ने चिन्ह नहीं लगता, जैसे लड़की हंसी। दूसरा है, वर्तमान और भविष्यत काल की क्रियाओं के कर्ता के साथ ने चिन्ह नहीं लगता, जैसे वह पत्र लिखता है, लड़की घर जाएगी। तीसरा है, सामान्य, आसन्न, पूर्ण और संदिग्ध भूतकाल की सकर्मक क्रियाओं में कर्ता के साथ ने चिन्ह लगता है, जैसे लड़के ने खाना खाया, लड़के ने खाया, लड़के ने खाना खाया था, लड़के ने खाना खाया होगा। चौथा है, संयुक्त क्रिया के दोनों खंड सकर्मक होने से ऊपर के चारों भूतकालों में कर्ता के साथ ने चिन्ह लगता है, जैसे अतिथि ने खाना खा लिया, या लिया है या लिया था, लिया होगा, तीनों काल में आ गया ये। अब देखते हैं पांचवा नंबर है, कभी कभी कर्ता कारक में को या से विभक्ति का प्रयोग भी होता है, जैसे हरि को अब तक आ जाना चाहिए था, मेरे दादाजी से चला नहीं जाता। आइए अब देखते हैं छठा, अकर्मक क्रिया जब सकर्मक बन जाती है तब कर्ता के साथ ने चिन्ह लगता है, जैसे मोहन ने टेढ़ी चाल चली। अब आइए जानते हैं कर्म कारक किसे कहते हैं। किसी वाक्य में क्रिया का फल जिस शब्द पर पड़ता है वह कर्म कारक कहलाता है। जैसे सोहन ने पुस्तक खरीदी, श्याम ने बाघ को देखा। पहले वाक्य में खरीदना क्रिया का फल पुस्तक पर पड़ता है, इसलिए वह कर्म कारक है। दूसरे वाक्य में देखना क्रिया का फल बाघ पर पड़ता है, इसलिए वह कर्म कारक है। अब आइए देखते हैं करण कारक। किसी वाक्य में जिस शब्द से क्रिया के करने में सहायता का बोध होता है वह करण कारक होता है। जैसे सब लोग कान से सुनते हैं, रंजन चाकू से काट रहा है। पहले वाक्य में सुनना क्रिया में कान की सहायता है, अर्थात उसके द्वारा ही सुनने का काम किया जाता है, इसलिए कान से करण कारक है। दूसरे वाक्य में करना क्रिया चाकू से की जाती है, इसलिए चाकू से करण कारक है। चौथा है संप्रदान कारक। जिसके लिए कोई काम किया जाता है या जिसको कुछ दिया जाता है, वह शब्द संप्रदान कारक में होता है। जैसे लड़के फल के लिए बगीचा जाते हैं, भिखारी को अन्न दो। पहले वाक्य में फल के लिए तथा दूसरे वाक्य में भिखारी को दोनों संप्रदान कारक हैं। पांचवा है अपादान कारक। वाक्य में जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द का एक दूसरे से अलग होना प्रकट होता है, वह अपादान कारक होता है। जैसे पेड़ से पत्ते गिरते हैं, गंगा हिमालय से निकलती है। पहले वाक्य में पेड़ से पत्ते का अलग होना सूचित होता है, इसलिए वह अपादान कारक है। दूसरे वाक्य में गंगा का हिमालय से अलग होना प्रकट होता है, इसलिए हिमालय से अपादान कारक है। अब आइए देखते हैं संबंध कारक। वाक्य में जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द का दूसरे संज्ञा या सर्वनाम शब्द के साथ संबंध ज़ाहिर होता है, वह संबंध कारक होता है। जैसे बंशीधर के पिताजी आए, मोहिनी का नाना बीमार है। पहले वाक्य में बंशीधर संज्ञा का संबंध दूसरे संज्ञा शब्द पिताजी के साथ सूचित होता है, इसलिए बंशीधर के संबंध कारक है। दूसरे वाक्य में संज्ञा शब्द मोहिनी का संबंध दूसरे संज्ञा शब्द नाना के साथ प्रकट होता है, इसलिए मोहिनी का संबंध कारक है। अधिकरण कारक। वाक्य में जो शब्द किसी काम का आधार सूचित करते हैं, वे अधिकरण कारक होते हैं। जैसे लड़के मैदान में खेलते हैं, लड़के मैदान में खेलते हैं। इस वाक्य में खेलना क्रिया का आधार या स्थान मैदान है, इसलिए मैदान में अधिकरण कारक है। आठवां है संबोधन। जिससे किसी को पुकारने, बुलाने आदि का भाव सूचित होता है, वह संबोधन कारक माना जाता है। जैसे अरे भाई, जरा मेरी ओर तो देखो, हे प्रभु सबकी रक्षा करो। पहले वाक्य में अरे भाई संबोधन कारक में है, दूसरे वाक्य में हे प्रभु संबोधन कारक है। यहाँ ध्यान देना चाहिए कि अन्य कारकों की विभक्तियाँ शब्द के बाद लगती हैं, किंतु संबोधन कारक की विभक्तियाँ हे, अरे आदि पहले ही लग जाती हैं।